नमस्कार, आप देख रहे हैं astrosage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोगुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे हरतालिका तीज के पर्व की, लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि आपने अभी तक भी हमारे यूट्यूब चैनल astrosage टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कीजिए, और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बात करते हैं हरतालिका तीज की। 2017 अर्थात इस वर्ष हरतालिका तीज 24 अगस्त 2017 गुरुवार को मनाई जाएगी। जानते हैं क्या रहेगा मुहूर्त हरतालिका तीज मनाने का। नई दिल्ली भारत के लिए हरतालिका तीज मनाने का प्रातःकाल मुहूर्त होगा सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से आठ बजकर तीस मिनट तक। ये अवधि लगभग दो घंटे पैंतीस मिनट की होगी। इसके अतिरिक्त प्रदोष काल मुहूर्त होगा शाम को छः बजकर बावन मिनट से रात्रि आठ बजकर अट्ठाईस मिनट अड़तालीस सेकंड तक। हरतालिका तीज वास्तव में क्या है, क्यों मनाई जाती है, इस बारे में चर्चा करते हैं। हरतालिका तीज व्रत हिंदू धर्म में मनाए जाने वाला एक प्रमुख व्रत है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज मनाई जाती है। दरअसल भाद्रपद की शुक्ल तृतीया को हस्त नक्षत्र में भगवान शिव और माता पार्वती के पूजन का विशेष महत्व है। हरतालिका तीज व्रत कुमारी और सौभाग्यवती स्त्रियां करती हैं। विधवा महिलाएं भी इस व्रत को कर सकती हैं। हरतालिका तीज व्रत निराहार और निर्जला रहकर किया जाता है। मान्यता है कि इस व्रत को सबसे पहले माता पार्वती ने भगवान शंकर को पति के रूप में पाने के लिए किया था। हरतालिका तीज व्रत करने से महिलाओं को सौभाग्य की प्राप्ति भी होती है। अब आइए जानते हैं हरतालिका तीज व्रत के कुछ नियम। हरतालिका तीज व्रत में जल ग्रहण नहीं किया जाता। व्रत के बाद अगले दिन जल ग्रहण करने का विधान है। हरतालिका तीज व्रत करने पर इसे छोड़ा नहीं जाता। प्रत्येक वर्ष इस व्रत को विधि विधान से करना चाहिए। हरतालिका तीज व्रत के दिन रात्रि जागरण किया जाता है और रात में भजन कीर्तन आदि करना चाहिए। हरतालिका तीज व्रत कुंवारी कन्या तथा सौभाग्यवती स्त्रियां करती हैं। शास्त्रों में विधवा महिलाओं को भी यह व्रत रखने की आज्ञा दी गई है। अब आइए आगे बढ़कर जानते हैं क्या है हरितालिका तीज व्रत की पूजा विधि और किस तरीके से इस पूजा को करना चाहिए। हरतालिका तीज पर माता पार्वती और भगवान शंकर की विधि विधान से पूजा की जाती है। इस व्रत की पूजा विधि को हम इस प्रकार समझ सकते हैं। हरतालिका तीज प्रदोष काल में किया जाता है। सूर्यास्त के बाद के तीन मुहूर्त को प्रदोष काल कहा जाता है। यह दिन और रात के मिलन का समय होता है। हरतालिका मुख्य पूजन के लिए भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश की बालू रेत व काली मिट्टी की प्रतिमा हाथों से बनाएं। पूजा स्थल को फूलों से सजाकर एक चौकी रखें और उस चौकी पर केले के पत्ते रखकर भगवान शंकर, माता पार्वती और भगवान गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद देवताओं का आह्वान करते हुए भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश का षोडशोपचार पूजन करें।
सुहाग की पिटारी में सुहाग की समस्त वस्तुएं रखकर माता पार्वती को चढ़ाना इस व्रत की मुख्य परंपरा है। इसमें शिवजी को धोती और अंगोछा चढ़ाया जाता है। यह सुहाग सामग्री अपनी सास के चरण स्पर्श करने के बाद ब्राह्मणी और ब्राह्मण को दान देना चाहिए। इस प्रकार पूजन के बाद कथा सुननी चाहिए और रात्रि में जागरण करना चाहिए। आरती के बाद सुबह माता पार्वती को सिंदूर चढ़ाएं व ककड़ी हलवे आदि का भोग लगाकर व्रत खोलना चाहिए। अब आइए जानते हैं हरतालिका तीज व्रत का पौराणिक महत्व क्या है। कहा जाता है कि यह तीज व्रत भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। एक पौराणिक कथा के अनुसार माता पार्वती ने भगवान भोलेनाथ को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तप किया था। हिमालय पर गंगा नदी के तट पर माता पार्वती ने भूखे प्यासे रहकर तपस्या की। माता पार्वती की स्थिति देखकर उनके पिता हिमालय बेहद दुखी हुए। एक दिन महर्षि नारद भगवान विष्णु की ओर से पार्वती जी के विवाह का प्रस्ताव लेकर आए, लेकिन जब माता पार्वती को इस बात का पता चला तो वे विलाप करने लगी। एक सखी के पूछने पर उन्होंने बताया कि वे भगवान शिव को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए ही कठोर तपस्या कर रही हैं। इसके बाद अपनी सखी की सलाह पर माता पार्वती वन में चली गई और भगवान शिव की आराधना में लीन हो गई। इस दौरान भाद्रपद मास में शुक्ल पक्ष की तृतीया के दिन हस्त नक्षत्र में माता पार्वती ने रेत से शिवलिंग का निर्माण किया और भोलेनाथ की आराधना में मग्न होकर रात्रि जागरण किया। माता पार्वती के कठोर तप को देखकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए और माता पार्वती जी की इच्छा के अनुसार उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार किया। उसी समय से अच्छे पति की कामना और पति की दीर्घायु के लिए कुंवारी कन्या और सौभाग्यवती स्त्रियां हरतालिका तीज का व्रत रखती हैं और भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा अर्चना कर आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। हमारी ओर से आप सभी को हरतालिका तीज व्रत की शुभकामनाएं। हम आशा करते हैं कि भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। धन्यवाद।